हे गाइस, देखो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि मैंने कुछ छोटे-छोटे penny stock ढूंढे हैं जो मैंने सोचा कि आपको बताऊँ। बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। एक सवाल आप मत पूछिएगा क्योंकि बहुत बार मैं आपको जवाब दे चुका हूँ, रिपीटेड आंसर मैं भी दूंगा तो आपको भी ख़राब लगेगा कि एक ही आंसर बताया जा रहा है मेरे तरफ से। अभी सपोज मान लेते हैं कि मैंने आपको बोला कि सबसे छोटा छोटा मैं आपको penny stock बताने वाला हूँ। अब उस कंपनी का शेयर का प्राइस मान लेते हैं पाँच सौ रुपये है। अब लोग बोलेंगे भाई तुमने तो बोला था penny stock बताएंगे, वो भी छोटा वाला, ये पाँच सौ रुपये में तो भाई विप्रो भी मिल जाएगा, मैं दो विप्रो भी खरीद लूँगा, यहाँ पर बड़े बड़े स्टॉक भी खरीद लूँगा, एल आई सी भी खरीद लूँगा, वो भी खरीद लूँगा, है कि नहीं। लोग बोलेंगे मैं तो बड़े बड़े कंपनी को खरीद लूँगा पाँच सौ रुपये में, तो penny stock कहाँ है ये? तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, भले उस कंपनी का प्राइस फाइव थाउजेंड रुपीज़ हो, शेयर का प्राइस, एक शेयर का प्राइस, एक शेयर के प्राइस से आप ये नहीं बोल सकते हो कि वो कम, वो शेयर, वो कंपनी बड़ी है। कंपनी का साइज़ देखना पड़ता है, ना कि शेयर का प्राइस देखना पड़ता है, ठीक है। अभी मैं आपको बेस्ट एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। एमआरएफ का शेयर का प्राइस नाइन्टी थाउजेंड है, रिलायंस का शेयर का प्राइस टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड है। अब बताओ इस दोनों में से कौन सी कंपनी बड़ी है? लोग बोलेंगे भाई ये तो बड़ा है नाइन्टी थाउजेंड, ये तो भाई रिलायंस के सामने ना बच्चा भी नहीं है ये एमआरएफ। बोला जाता ना भाई तुम तो मेरे सामने बच्चे हो करके तुम्हें क्या आता है करके, वो भी नहीं है, समझ रहे हो ना, वो भी नहीं है ये। पता है रिलायंस नाइनटीन लाख करोड़ की कंपनी है और ये कितना है, ये भाई कुछ हज़ारों में आता है। बात समझ में आ रही है ना। तो भले ही एमआरएफ का शेयर का प्राइस पाँच लाख रुपए हो जाए, पाँच लाख रुपए में एक शेयर मिले और रिलायंस का शेयर का प्राइस एक हज़ार रुपये ही रहेगा, लेकिन है कंपनी कौन से बड़ी है? हम कंपनी से खेलते हैं भाई, ना कि शेयर से खेलते हैं। लोग यहाँ पर इसी वजह से फंस जाते हैं, वो लोग कंपनी का मालिक नहीं बनते। पता है शेयर्स का मतलब क्या होता है? आप उतने शेयर्स के मालिक हैं। अगर आप मालिक की तरह नहीं समझोगे, अगर आप समझोगे आए खरीदा बेच दिया, तब आपको भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा, कंपनी भी आपको उसी तरीके से ही ट्रीट करेगी। फिर पहला जो कंपनी मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत छोटा है, इतना छोटा कंपनी लेने में तो मैं आपको बता दूँ कि पैर हाथ कांपना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। क्या करना स्टार्ट कर देते हैं? पैर हाथ कांपना स्टार्ट कर देंगे, इतनी छोटी कंपनी है। Aro granite industry limited forty eight rupees. लोग बोलेंगे भाई फोर्टी एट रुपीज़, दो तीन रुपये वाले स्टॉक बताओ ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी वजह से तो आपको मैं आपको बोलता हूँ कि सीखो। जब ऐसा ऐसा सवाल करते हो तो मैं बोलता हूँ कि कुछ सीखो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है ना। अब मान लेते हैं कि अंबानी इंडिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन है या अदानी, इसका मतलब ये नहीं कि आप भी वो नाम रख लोगे तो आप भी अमीर बन जाओगे भाई। नाम रखने से नहीं होता, काम करने से होता। उसी तरीके से ये कंपनी का प्राइस दिखने से नहीं होता, कंपनी का काम देखने से होता, कंपनी को देखने से होता। कंपनी केवल सेवेंटी फोर थाउजेंड करोड़ की है बस, केवल सॉरी सॉरी केवल सेवेंटी फोर करोड़ का है, केवल सेवेंटी फोर करोड़ का है। ये कंपनी एक्चुअल में करता क्या है मैं आपको बता दूँ, ये ग्रेनाइट वगैरह एक्सपोर्ट करता है। कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट करता है? आ, ये दूसरे कंट्री में जाके एक्सपोर्ट करता है, जैसे कि यूएसए में हो जाता है, इटली में हो जाता है, पोलैंड में हो जाता है, ये हर जगह जाके एक्सपोर्ट करता है, टाइल्स वगैरह हो जाता है, ये सारी चीज़ों को एक्सपोर्ट करता है। और बहुत छोटी कंपनी आपको देखने को मिल रही है, book value one twenty eight rupees का है, वन ट्वेंटी एट रुपीज़ का है बुक वैल्यू, और शेयर का प्राइस फोर्टी एट रुपीज़ का है। तो मैंने बोला कि आपको छोटा और अच्छा स्टॉक ही बताने की कोशिश करूँगा। दूसरी कंपनी बताने से पहले मैं आपको उसका डेटा बता देता हूँ। कंपनी टेक्सटाइल में काम करती है, 200 करोड़ का मार्केट कैप है, कंपनी वन परसेंट का डिविडेंड देती है। इससे सुपर कंपनी आप ढूंढ के मुझे बताओ तो बहुत अच्छा रहेगा। और ऊपर से मैं आपको बता दूं तो प्रमोटर्स के पास भी काफ़ी अच्छी हिस्सेदारी है जो कि 74% है, एक भी शेयर प्लेज नहीं देखने को मिलेगा। कंपनी के पास काफ़ी अच्छा ऑर्डर भी है, 20-30 करोड़ का कंपनी ने तो आ, कुछ महीने पहले ऑर्डर भी लिया था। कंपनी के खुद के ब्रांड है और उस ब्रांड के अंदर जो है कंपनी जो है अपना प्रोडक्ट बनाती है और बनाने के बाद बेचती है। टेन थाउजेंड से भी ज़्यादा रिटेल इनके पा, पार्टनर है और उसके साथ साथ इनके डिस्ट्रीब्यूशन चैनल भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। कंपनी के पास 27 करोड़ का अभी ऑर्डर लिया, पहले भी कंपनी के पास 13 करोड़ का ऑर्डर था। तो ये है डिफेंस से भी कंपनी को ऑर्डर मिलता है, न्यू प्रोजेक्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस कंपनी का नाम Shiva Texyarn limited, one fifty one rupees में देखने को मिल रहा है, वन फिफ्टी वन रुपीज़ में Shiva Texyarn लिमिटेड। देख लीजिए कंपनी ऑल टाइम नीचे है, ऑल टाइम नीचे है। देखने में लग रहा होगा कि स्टॉक और नीचे जाएगा करके। शिवा यहाँ पे देख सकते हो टेक्सियान लिमिटेड, तो ये भी कंपनी बहुत अच्छा है जो मैंने आपको बताया, एकदम सुपर डुपर, जो जो भी आप जितना ज़्यादा बोलना चाहते हो अच्छा है तो अच्छा है। इसके बाद generic engineering Constrt project limited forty three rupees में देखने को मिला, ट्वेंटी थ्री परसेंट तक ये स्टॉक जो है गिर चुका है, ठीक है। और ये स्टॉक भी बहुत शानदार, मतलब शानदार का जितना तारीफ़ करना चाहते हो उतना तारीफ़ कर लो, ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। ये कंपनी <coughs> कंस्ट्रक्शन के लिए कंपनी काम करती है, कंपनी के पास काफ़ी अच्छे क्लाइंट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आदित्य बिरला ग्रुप इस कंपनी का क्लाइंट है, आई के ई ए करके है वो भी इसका क्लाइंट है, आ, कोटक टाइप का है वो भी इनके क्लाइंट है, A N D, Aarti industry, Glenmark, Toyota, Bharat electronic और Mazagon dock, Reliance health solution private limited, J S W, ये सभी जो है इनके क्लाइंट हैं। ये सभी लोग इनसे इनका इनका काम करवाते हैं इनसे, और ये कंपनी आपको डिविडेंड भी निकाल के देती है। और मैं आपको बता दूं कि प्रमोटर्स के पास काफ़ी अच्छी हिस्सेदारी है। प्रमोटर्स के साथ साथ तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भाई फॉरेन इन्वेस्टर्स ने भी इसमें हिस्सेदारी खरीद रखा, 54% प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी है और उसके साथ साथ जो 5.5% हिस्सेदारी, टोटल 6% हिस्सेदारी फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास है। डोमेस्टिक जो पब्लिक बचती है उसके पास केवल 4% हिस्सेदारी है। कंस्ट्रक्शन के लिए कंपनी काम कर रही है, तो ये भी अच्छा है। सेम सीवा माइल ये कंपनी भी टेक्सटाइल के लिए कंपनी काम करती है। मोर देन वन परसेंट आपको डिविडेंड निकाल के देती है। टोटल सेवेंटी फाइव परसेंट हिस्सेदारी टोटल प्रमोटर्स के पास है। और ये स्टॉक ने हाई लगाने की कोशिश किया था दो सौ रुपये के बाजू में, लेकिन ये स्टॉक आज के रेट में देखने को मिला वन हंड्रेड एट रुपीज़ के बाजू में। और ये कंपनी जो अपने लो के आजू बाजू ही चल रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, कभी भी अपने लो के आजू बाजू ही चल रहा है। यहाँ पर ही कंपनी ने पहले कंसोलिडेट किया था, उसके बाद देखो ऊपर गया था। अब फिर यहाँ पर देखो तो ये स्टॉक गिरने का कोशिश तो कर रहा है, लेकिन गिर नहीं पा रहा। पिछले एक सालों से देखो, पिछले एक सालों से गिरावट ये था, लेकिन उसके बाद कंपनी केवल कंसोलिडेट ही कंसोलिडेट कर रहा है। पिछले क्वार्टर में इस कंपनी ने लॉस किया था, जो कि कंपनी के लिए बहुत ख़राब रिजल्ट, ख़राब क्वार्टर बोल सकते हैं रिजल्ट था। लेकिन अब जो अगला क्वार्टर होने वाला है, आने वाले एक दो क्वार्टर में कंपनी का मुझे लगता है कि रिजल्ट सुधर जाएगा और कंपनी वापस पटरी पे आते हुए नजर आएगी। तो ये बहुत सारे ऐसे कंपनी तो जिसको मैंने ढूंढने की कोशिश किया, सारे कंपनियों को एनालाइज करने के बाद मैं आपको डायरेक्ट डायरेक्ट बता रहा हूँ। डायरेक्ट इस वजह से बता रहा हूँ क्योंकि एक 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 चीज़ें कर करके कर करके बताऊँगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। तो मैं आपको डायरेक्ट डायरेक्ट करके बता रहा हूँ और आपको भी यहाँ पर जल्दी जल्दी समझना होगा, क्योंकि भाई इस भागती दुनिया में ना आपको कोई मतलब स्पून फीडिंग नहीं करने जाएगा, चम्मच से आपको कोई खाना नहीं खिलाने जाएगा, आपको थोड़ा फास्ट बनना पड़ेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल से ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री में रहेगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री रहेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है।